दिल्ली के शराब घोटाले मामले में अरविंद Kejriwal सरकार को एक बार फिर बड़ा झटका लगा है। दरअसल आपको बता दें कि शराब नीति से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में दिल्ली के पूर्व डिप्टी सीएम Manish Sisodia को मंगलवार को court से झटका लगा। दिल्ली HIGH COURT ने Sisodia की जमानत याचिका को खारिज करते हुए कहा कि Sisodia प्रभावशाली व्यक्ति है। HIGH COURT ने कहा, Sisodia दिल्ली सरकार के सत्ता गलियारों में एक बहुत शक्तिशाली और प्रभावशाली व्यक्ति हैं, क्योंकि उनके पास अट्ठारह विभाग थे। जस्टिस स्वर्णकांता शर्मा ने कहा कि AAP Party के नेता Manish Sisodia इलेक्ट्रॉनिक साक्ष्य सहित महत्वपूर्ण सबूतों को नष्ट करने में शामिल थे। HIGH COURT ने कहा कि Sisodia आबकारी विभाग सहित 18 विभागों वाले मंत्री थे और ऐसे में उन्हें एक नई शराब नीति तैयार करने का काम दिया गया था। दरअसल HIGH COURT ने 14 मई को Sisodia, सीबीआई और ईडी के दलीलें सुनने के बाद याचिकाओं पर अपना आदेश सुरक्षित रख लिया था। वहीं आपने कहा कि हम HIGH COURT के आदेश का सम्मान करते हैं, लेकिन बीजेपी ये सब राजनीतिक बदले की भावना के तहत कर रही है। दिल्ली की Kejriwal सरकार में मंत्री और आपकी नेता atishi ने मामले को लेकर कहा कि ये बीजेपी की राजनीतिक साजिश है। उन्होंने कहा, हम HIGH COURT का सम्मान करते हैं, लेकिन हम उनके निर्णय से ससम्मान असहमत हैं। ये मामला बीजेपी के रची गई राजनीतिक साजिश है। ये पार्टी को कुचल देने की राजनीतिक साजिश है। बता दें कि Manish Sisodia को शराब नीति मामले में सीबीआई ने पिछले साल फरवरी में गिरफ्तार किया था। वहीं ईडी ने Sisodia को मार्च 2023 को सीबीआई की एफआईआर से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में गिरफ्तार किया था। अब ऐसे में अरविंद Kejriwal की जमानत भी अब जल्द खत्म होने वाली है। ऐसे में ईडी एक बार फिर से Kejriwal की रिमांड लेने के लिए court में याचिका भी दायर कर चुकी है।